Subscribe Online Benchers YouTube channel and press the bell icon for latest government job alerts and updated study material. Subscribe Online Benchers YouTube channel and press the bell icon for latest government job alerts and updated study material.
Hello my dear students, very good morning and how are you all. कैसे हैं आप सब? जल्दी से लाइव आ जाओ बच्चे, शुरू करते हैं क्लास। एंड सॉरी बच्चों, आज आपकी क्लास पहले दिन पाँच मिनट लेट हुई और उसका रीज़न मैं बताता हूँ बेटा, इतना ज़्यादा फॉग है दिल्ली एनसीआर में बच्चों, कुछ नहीं दिखाई दे रहा है बिल्कुल भी बाहर। हेलो गुड मॉर्निंग माधुरी, कैसे हैं? ललनन मौर्य कैसे हैं बच्चों? हेलो बेटा, hello everyone, Poonam Ranjan, Pooja Kumari, how are you all? So जल्दी से सब लोग लाइव आ जाओ। रविंदर कुमार कैसे हैं? Good morning and acknowledge yourself बेटा, we are going to start the session. हमें लगा आप नहीं आएंगे, अरे कैसी बात कर दी गौरव रंजन। <laughs> बेटा इतना ज़्यादा कोहरा था, पहले कार चली नहीं, फिर बहुत तेज़ दौड़ा के लेके आए, फिर भी आके बस थोड़ा सा टाइम लग ही जाता है, you know कि मतलब कहा तो मैं आठ बजे गया था, लेकिन पाँच मिनट लगते हैं बेटा क्लास शुरू करने में, बहुत ज़्यादा। आज तो मतलब पहली बार ऐसा हुआ, मुझे नहीं दिख रहा था कार के बाहर क्या है बिल्कुल। अगर लाइट ऑन कर दो तो सब कुछ वाइट हो जाता था, ना रोड का पता चलता था और ना बात पास में लगी हुई घास वास रोड के किनारे, कुछ नहीं बच्चों। <laughs> चलो बहुत बढ़िया, बहुत मतलब सही लगा कि चलो इतना डेंस भी फोग हो सकता है। तो करें शुरू सेशन, सब लोग आ गए, it's okay okay बच्चों। तो शुरू करते हैं आज अपना vocab ladder. जितने बच्चे हमारे साथ जुड़े हुए हैं बेटा, you can see ये बच्चों सेशन है vocab ladder, जहां हम आपको सब कुछ कराते हैं, phrases, idioms, antonyms, synonyms. And today we have the session number 50, daily सुबह आठ बजे बेटा वोकैब की बात डॉक्टर अमित सिसोदिया सर के साथ, डेली सुबह आठ बजे ओनली ऑन online benchers पर। ओके, मौसम भी <laughs> फिरकी ले रहा है सर जी। हाँ तो बेटा क्या हो गया, फिरकी लेने तो हम भी पूरी कोशिश कर रहे हैं टाइम पे आने की। सौरभ मिश्रा कैसे हैं, कैसे हैं, कैसे हैं? Good morning, good morning, good morning everyone. तो शुरू करें आज का सेशन बच्चों। आज हमें हो गए पूरे 50 डेज ऑफ सक्सेस बच्चों, पूरे 50 दिन हो गए। This is the 50th session we have today. आज बच्चों आपका 50वां सेशन है। I am really happy to announce कि बच्चे, बच्चों हमने 50 पूरे हाफ सेंचुरी हुई और 50 सक्सेसफुल सेशंस बेटा कंप्लीट कर लिए। और इसमें मैं आपको बता दूं, आज ही पहला ऐसा सेशन है बेटा जो 5 मिनट लेट हुआ है, बात समझे, वरना 49 सेशंस तक बेटा हमने कोई सेशन लेट भी नहीं होने दिया, लेकिन आज ही बेटा हम 5 मिनट लेट हैं। ओके <laughs> तो चलो एनी how बेटा, बिल्कुल आज हमारा 50वां सेशन है, 50 डेज ऑफ सक्सेस बेटा, बहुत बढ़िया, thanks और आप सबका साथ। बहुत सारे बच्चे बेटा साथ बने हुए हैं पूरे 50 दिनों से, और ये बस ऐसे ही हमारा साथ चलते रहना चाहिए। और कोशिश करेंगे कि एक दिन यहाँ पूरा 100, 500 ऐसे लिखा आता रहे बच्चों। एंड बस आप सबका प्यार और आप सबका साथ चाहिए, और सब लोग बच्चे फटाफट फटाफट सिलेक्शन लेते जाओ, बहुत अच्छे।
गुड बच्चों, बहुत बढ़िया, आ जाओ तो शुरू करते हैं बच्चे। आप सबको मकर संक्रांति की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज मकर संक्रांति है, कल लोहड़ी थी बच्चों, तो आप सबको मकर संक्रांति की बहुत बहुत शुभकामनाएं। एक मिनट, थैंक यू बच्चों एंड सेम टू यू। आप सबको बेटा बहुत बहुत शुभकामनाएं। अब सुनो, जो बच्चे नए जुड़े हैं बेटा, ये हमारा online benchers का टेलीग्राम चैनल है, आप इसे ज्वाइन करें। So you will get all the PDF share, आपको सारी पीडीएफ यहाँ मिल जाएंगी। तो you will get colourful PDF बेटा विद द वर्ड, सब कुछ आपको मिलेगा। अपार्ट that online benchers की बेटा एप्लीकेशन है, इसे आप आज ही इंस्टॉल करें प्ले स्टोर से। You will be the part of online benchers family. और आपको सारे के सारे जितने बैचेस हमारे चल रहे हैं बेटा, उन बैचेस के बारे में सब कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ मिल जाएगी, ठीक है। तो आज ही से इंस्टॉल करें। एंड ये बच्चों इंडिया की बेस्ट टीम है जो आपको पढ़ाती है डेली online benchers पे। और मेरा नाम है बेटा डॉक्टर अमित सिसोदिया, मैंने पीएचडी किया इंग्लिश लिटरेचर में, ग्यारह साल से ज़्यादा का टीचिंग एक्सपीरियंस है। Exam taught like C D S, AFCAT, C A P F, N D A, S S C, बेटा सारे एग्जाम, बहुत सारे एग्जाम मतलब पढ़े हैं। और बच्चों एक लाख से ज़्यादा स्टूडेंट को अभी तक मेंटोर्ड किया होगा। बस हम चाहते हैं कि फटाफट आप लोगों को भी सिलेक्शन हो जाए, ठीक है। vocabulary रीडिंग बूस्टर बेटा शुरू करता हूं आज का सेशन एक कोटेशन के साथ में। सारी दुनिया कहती है हार मान लो, लेकिन दिल धीरे से कहता है एक बार और कोशिश कर तो जरूर कर सकता है। बिल्कुल सही बात है बेटा, अपने दिल की सुनो, सब तो कहते ही हैं कि तुमसे ना हो पाएगा, ठीक है। ये तो हमारे अंदर से एक आवाज आती है कि करके दिखाएंगे। बात समझ रहे हो बेटा? <laughs> आज सुबह सुबह सच में इतना कोहरा था, एक बार जब बर्फ बाहर कार्ड निकाली तो ऐसा लगा कि तुम ना पहुंच पाओगे, क्योंकि बिल्कुल बेटा एकदम डेंस था बहुत ज्यादा। आप सुनो, अब बिल्कुल हाईलाइट्स आ रहे हैं बेटा कि दिल्ली एनसीआर में लोग बाहर ना निकलें, अगर ड्राइविंग कम आती है तो ड्राइव ना करें, क्योंकि बैरिकेड्स नहीं दिखने हैं बच्चों। बैरिकेड आपके सामने आ जाएगा, आपको तभी पता चलेगा जब बैरिकेड बिल्कुल सामने होगा, हो सकता है लग भी जाए। डिवाइडर्स नहीं पता है, कट आपको कहाँ लेना है, यू टर्न कहाँ है, कुछ नहीं दिख रहा है, बिल्कुल एकदम कवर्ड है पूरा, ठीक है। तो फाइनली बच्चों आप सब जानते हैं कि सच में मतलब बहुत कुछ कहते नहीं हो पाएगा, बट धीरे धीरे करोगे तो सब हो जाएगा, ठीक है। आ जाओ बेटा नेक्स्ट बच्चों, आज आपके लिए जनवरी 14 है बेटा, आर्म्ड फोर्स वेटरन्स डे है इन इंडिया। आप सबको पता होगा बेटा आज आर्म्ड फोर्स डे है। आप सब जो डिफेंस वाले स्टूडेंट हैं उनको तो इसके बारे में बहुत अच्छे से पढ़ा हो, पता होगा। आ जाओ बच्चे, देखो, God and the soldiers all man adore in times of danger. बेटा देखो सही बात है, या तो गॉड हो एंड द सोल्जर हो। बेटा बहुत अच्छी कोटेशन है सोल्जर्स के लिए। God and the soldier all man adore, हर कोई उन्हें बेटा प्रे करता है, प्रेज करता है इन टाइम्स ऑफ डेंजर, जब खतरे की बात होती है, and not before danger passed. और बेटा जो बिफोर डेंजर पास्ड होता है ना, एंड एवरीथिंग राइटेड, God is forgotten and the soldiers slighted. मतलब क्या होता है कि बस जब सब कुछ खत्म हो जाता है तो गॉड को तो हम बेटा भूल, भूल जाते हैं और सोल्जर्स को साइड हटा देते हैं, समझ गए। लेकिन ये बात याद रखना, यू आर द सोल्जर्स बेटा। जब भी कहीं प्रॉब्लम होगी तो अगर भगवान का नाम लिया जाएगा तो तुम्हारा भी नाम लिया जाएगा। आर्मी डे अशोक शर्मा, बहुत बढ़िया। तो बच्चों सही बात है, तो सोल्जर्स आप बहुत ऊपर हो बच्चे, बस अपनी उसको क्वालिटी को बना के रखें। शुरू करता हूं बेटा टेस्ट फटाफट। जितने बच्चे नए जुड़े हैं बेटा वो एक मिनट रुको, एक एक मिनट के टेस्ट होते हैं और इसके बाद बेटा सेशन शुरू हो जाएगा आज वाला। फटाफट जितने बच्चे आए हैं सब लोग टेस्ट दें। मैचिंग वर्ड से बताओ क्या सीक्वेंस होगी, मेक इट फास्ट। किसका सबसे पहले आंसर आता है देखते हैं आज। Good morning, good morning Radha, Prerna Shukla, Mukesh Kumar. बेटा इन इन क्या लिखा है नहीं समझ आया। गुड मॉर्निंग अनु भट्ट। बच्चों सेशन को बस लाइक और शेयर कर दो फटाफट, एक बार ना सब लोग शेयर कर दो बच्चों। मेरे नोटिफिकेशंस कुछ बच्चों के पास नहीं पहुंच रहे हैं। कल रात भी मैंने ये पूछा था कि कितने नोटिफिकेशंस मिलते हैं, कोई जवाब मतलब बहुत सारे बच्चों का आया कि सर हमारे पास नहीं पहुंच रहे, मुझे खुद नहीं समझ आ रहा है क्यों नहीं जा रहे हैं, ठीक है, क्योंकि जिनके पास जा रहे हैं वो सब एक ही लिस्ट में है। सबसे पहला आदित्य सिंह ने आंसर दिया है, बहुत अच्छे बच्चे। बेटा मैंने पीडीएफ तो कल वाली क्लास का नहीं, 9 तारीख से लेके कल तक का सारे एक साथ शेयर किए थे। अगर आपको पीडीएफ आपके नंबर पे नहीं आ रहा है तो बेटा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो online benchers का, वहां मिल जाएगा। सारी पीडीएफ बेटा एक साथ डाली थी कल, ठीक है। आ जाओ शुरू करें। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया बच्चों। देखो 100 प्लस स्टूडेंट है बेटा, तो 100 प्लस ही आंसर्स आने चाहिए, ऐसा ना हो कि मतलब आंसर भी 10-20 बच्चे देते हैं। आ जाओ समझते हैं। बिल्कुल सही बेटा, B C E A D is the correct sequence. क्या क्या बनाया आपने? B C E A D, well done बच्चों, बहुत अच्छे। जेनेसिस बेटा याद आ रहा है, इमेज याद आ रही होगी, ट्रीज की बनाई थी है ना, कमेंसमेंट होना, किसी चीज की शुरुआत होना, ठीक है, याद आ गया होगा। नेक्स्ट क्या है बेटा, नेक्स्ट वर्ड देखो। नेक्स्ट है आपका इंटरनेशन, डिस्ट्रक्टिव होता है बेटा, अंदर चले जाता है, ठीक है। कैपिटुलेट कर देना, एक्सीड कर जाना। और बेटा प्रूडेंट क्या होता है, दैट इज सेगेशियस होता है। इंटेलिजेंट, पॉइज्ड मतलब सीरीन होगा काम, ठीक है, पॉइज स्टेट होती है जिसमें आप बहुत शांति से रहते हैं, ठीक है। हाँ बेटा रिजुविनेट का तो इन्विगोरेट होगा, बिल्कुल सही बात है। अब इसमें रिजुविनेशन है कहां बेटा, रिजुविनेट होता है उसका इन्विगोरेट ही होता है। रिजुविनेट आपको बताया था कि रिजवान हो जाना। जल्दी से बताओ बच्चों, इंट्रासीजेंस का क्या करेक्ट स्पेलिंग होगा, फटाफट बताए बच्चों, कौन सी स्पेलिंग करेक्ट है, जल्दी से बताओ।
जल्दी बताओ बेटा। बहुत सही, D is the correct answer, D is the correct answer. मैं एक मिनट देख लूं क्या था बेटे, इसमें कोई सा भी वो है ही नहीं जो आप पूछ रहे हो ना, शायद आप किसी और दिन की बात कर रहे होगे बेटा। आ जाओ, ठीक है, नेक्स्ट आओ, नेक्स्ट बात करते हैं। Internal politics of which of the following country can have major impacts on other countries. बच्चों सुनो, जो बच्चे अभी देख रहे होंगे उन्हें समझ नहीं आ रहा होगा कि ये क्वेश्चन कहां से है, तो मैं आपको बता दूं बेटा, ये क्वेश्चन आपको जो एडिटोरियल आज दिया जाएगा बेटा उस एडिटोरियल का होगा। दूसरी बात सुनो, आज है थर्सडे बेटा, एडिटोरियल हम कराते हैं मंडे टू थर्सडे, यानी कि आज जो आपका एडिटोरियल मिलेगा उसका टेस्ट अब होगा बेटा आपका कब, मंडे को, ठीक है। और फ्राइडे सैटरडे बेटा दो दिन आपकी डिमांड पे होती है। इस बार शायद रूट वर्ड्स और ईडियम्स कराएंगे, और बेटा एवरी संडे आपका टेस्ट होता है, ये आपके सेशन है, ठीक है। तो पहले चार दिन बेटा एडिटोरियल ही होगा, ठीक है। आ जाओ बेटा, मैं देखूं एक बार, रुको रुको, कुछ गड़बड़ हुई है शायद, अगर आप ऐसा कह रहे हो तो। बेटा मुझे आप लोगों की बात समझ नहीं आ रही कि आप क्या कहना चाह रहे हो, ना तो इसमें इनविगोरेट है बेटा, ना ही इसमें आपका कुछ और था, ठीक है। आ जाओ शुरू करता हूं, नेक्स्ट देखो बच्चे, तो यहां क्या आंसर होगा बेटा फर्स्ट का, इंटरनल पॉलिटिक्स वाले का, बताओ जल्दी से आंसर, ठीक है। चाइना, चाइना बेटा A is the correct answer, US होगा बेटा। पैसेज में देखो A is the correct answer, US होगा, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ बेटा, नेक्स्ट बताओ फटाफट आप बेटा। Select the word that best describe China as mentioned in the passage. बेटा कौन सा वर्ड है जो चाइना को डिस्क्राइब करता है पैसेज में, सेरीन, होस्टाइल, आर्डुअस या रिजर्व? जल्दी से बताओ क्या आंसर होगा। एक मिनट एक मिनट एक मिनट देख लूं बेटा, रुको रुको, कुछ गड़बड़ होगी बेटा, मैंने नहीं देखा। देखो मैं आपको बताता हूं कि रात में भी लेट हो गया था। जेनेसिस होगा, अच्छा अच्छा, जेनेसिस का कमेंसमेंट होगा, अच्छा इसमें है ही नहीं बेटा। हाँ बच्चों बिल्कुल सही कह रहे हो, ये तो गलत है बेटा, मैंने देखा भी नहीं, मैंने आंसर ऐसे मिला दिए, मैंने मिलाया भी नहीं। जेनेसिस का मतलब यहां तो सही है बेटा, कमेंसमेंट होगा, इंटरनेशन का डिस्ट्रक्टिव होगा, कैपिटुलेटिंग का एक्सीड होगा और सेगेशियस होगा। इसमें बेटा एक वर्ड गलत दे रखा है ना, ये वाला रिजुविनेट, ये वर्ड अलग से है, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल ठीक है बेटा। ये मैं आपको पीडीएफ में करेक्ट कर दूंगा बच्चों, सॉरी बच्चों, बिल्कुल रियली सॉरी बच्चों, मैं पीडीएफ में करेक्ट कर दूंगा, ठीक है ना। ये हुआ क्या है बेटा, मैंने रात ना बस ऐसे ही जल्दी से दे दिया था इसको, मतलब लेट हो गए थे तो मैंने फॉरवर्ड कर दी थी जो बन के आई थी, मैं इसको चेक भी नहीं कर पाया, सही कह रहे हो। यहाँ रिजुविनेट ये मैंने देखा नहीं बेटा, लेकिन बाकी जो ऑप्शन है इसको आप करेक्ट कर लो, ये सारे सही है, ठीक है ना, ये तो सारे सही है, इसमें कोई गलती नहीं है, ठीक है। आज आगे बात करते हैं।
Select the word that best describe China is mentioned in the passage. बेटा क्या आंसर होगा सेकंड का बताओ। हाँ बच्चों बिल्कुल अब समझ आ गया, अब समझ आ गया, बिल्कुल सही आप बता रहे हो, ठीक है। हाँ बी होगा बेटा, hostile is the correct answer. Well done, well done, well done. अब मुझे समझ आया बेटा कि आप क्या कहना चाह रहे थे। ऐसा हुआ है ना कि जो आंसर्स हमने देखे वो सही है, ठीक है ना। हाँ तो मतलब भैया आता है ना कि मैं इसको एक बार देख लेता हूँ फटाफट से, आंसर्स मिलाने के लिए मुझे लगा आंसर वाली सीट देखी वो सारी करेक्ट थी, तो लगा यही क्वेश्चन में होगा, ठीक है। टाइपिंग में बेटा गलती होगी होगी क्योंकि टाइपिस्ट भी तो करते हैं ना अपना काम, तो थोड़ी सी गलती बेटा हो गई होगी, मैं आपको इसको करेक्ट करके दे दूंगा, ठीक है। आप परेशान मत हो, आ जाओ बेटा, आओ बेटा शुरू करते हैं। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट है बच्चों daily the Hindu and vocabulary. आ जाओ फटाफट समझो बेटा, पहला वर्ड अब शुरू करते हैं। जितने बच्चे आज नए जुड़े हैं बेटा, यहां से आपका सेशन शुरू होता है। अब आप इन वर्ड्स को देखना शुरू करो बेटा। पहला वर्ड है डेस्पोंडेंसी। बेटा देखो इतना सारा काम होता है, सच बात है, इसमें आप कुछ बच्चे कह सकते हैं कि सर ने गड़बड़ कर दी। बेटा सुबह से लेकर ना शाम तक लगातार बहुत सारा काम है और हम पूरी कोशिश भी करते हैं कि चीज़ों को रिफाइन करें, लेकिन कहीं ना कहीं कभी-कभी टाइम की कमी की वजह से वो उतना नहीं हो पाता। अब जैसे टाइपिस्ट को दिया होगा, अब आप देख रहे हो ना कि आंसर की बिल्कुल सही सेट की है, लेकिन टाइपिस्ट ने बेटा क्या कर दिया, एक वर्ड गलत टाइप कर दिया, ठीक है। अब कैसे किया होगा उसका एक ही रीज़न है कि उसने एज इट इज उठा के ना जो पहले वाला था उसी पे तो एडिट की होगा। अब एडिटिंग करते टाइम वो एक वर्ड टाइप करना भूल गया, बस बात खत्म हो गई, ठीक है। आ जाओ बेटा, डेस्पोंडेंसी क्या है, लेट्स सी. डेस्पोंडेंसी बेटा जैसा ही आदमी, अब ध्यान से नहीं याद करो बेटा वर्ड्स को, सुनो। डेस्पोंडेंसी का मतलब क्या है, ये आदमी है। देखो कभी-कभी आदमी पूरी तरीके से थक के बैठ जाता है अपनी पूरी मेहनत करने के बाद, ठीक है। होता है ना कि जब आदमी बहुत थक जाए तो बेटा वो थक के एकदम से बैठ जाता है, that is called a despondency. वो स्टेट होती है बेटा निराशा की। मानो आपने बहुत मेहनत की बट आप जो चाहते हैं वो अचीव नहीं कर पाए, दैट इज कॉल्ड बेटा डेस्पोंडेंसी। स्टेट होती है निरा-, निराशा। आपने क्या कहा है देखो, a feeling of being sad and without much hope. बेटा a feeling of being sad, एक फीलिंग किसकी बेटा, बुरा होने की, एंड विदाउट मच होप, बिना किसी होप के, ठीक है। Example, a mood of despondency has set in, मतलब, अ, बेटा a mood of despondency had set in, तो जो मूड था ना डेस्पोंडेंसी का बेटा वो सेट हो चुका है, यानी कि इसका मतलब he is in the mood of despondency, वो निराशा के मूड में, यानी कि निराशा में है। Uh, there is a general air of despondency about the state of our democracy. There is a general air of despondency. बेटा हम देखते हैं हर जगह निराशा है about the state of our democracy, हमारी जो डेमोक्रेसी के स्टेट है उसके अंदर, मतलब यू सी एवरीवेयर निराशा, यानी कि आपको हर जगह क्या दिखाई देता है बेटा, दैट इज Feeling of being sad और विदाउट मच होप, ऐसा आपको दिखाई देता है, ठीक है। अब एडिटोरियल क्या कहता है, एडिटोरियल समझो बेटा। एडिटोरियल कहता है डेस्पाइट द डेस्पोंडेंसी, मतलब इसके बिना बेटा जो डेस्पाइट डेस्पोंडेंसी यानी कि हमारी निराशा के एक्सेप्ट निराशा, the rationale of its existence is intact, मतलब जो हमारी एग्जिस्टेंस है ना वो क्या है बेटा, वो इंटैक्ट है, वो बिल्कुल प्रॉपर है, यानी कि बेशक हम निराश हैं लेकिन हमारी जो एग्जिस्टेंस है वो पूरी तरीके से बेटा इंटैक्ट है, that is confirmed. Okay, हाँ बेटा, our hard work will never give despondency to us, बिल्कुल सही बात है, अगर आप मेहनत करते हैं then you are out of despondency, आप कभी बेटा डेस्पोंडेंसी में नहीं जा सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट बात करें, नेक्स्ट देखो बच्चे, डेस्पोंडेंसी का मतलब होता है मेलनकोलिक। बेटा मेलनकोली होता है ना दुख से भरा हुआ, ठीक है, याद हो गया, तो मेलनकोलिया होगा या डेजोलेशन होगा बेटा, मतलब आप बड़े परेशान हैं बेटा। चीयरफुलनेस, हैप्पीनेस होगा, ब्लिथ होगा। याद करने का तरीका देखो बेटा, आपने कहा डी रिस्पॉन्ड, डी रिस्पॉन्ड को ऐसे समझ लो, अगर आप कोई, कोई रिस्पॉन्ड ही नहीं करता, मतलब आपको कोई रिस्पॉन्ड नहीं करता तो क्या होता है, आप डिस-, डिस्पॉन्डेंसी में चले जाते हैं कि यार कोई भी रिस्पॉन्ड नहीं करता है, कोई मेरा साथ नहीं देता, ठीक है। आ, 2020 ईयर मतलब वॉज फुल ऑफ डेस्पोंडेंसी, बिल्कुल सही बात है, 2020 पूरी तरीके से निराशा से भरा हुआ साल रहा है। After falling many times in, uh, achieving success one get despondent, बिल्कुल सही बात है, अगर किसी को कई बार काम करने के बाद भी सक्सेस ना मिले तो वो बेटा डिस्पोंडेंट हो जाता है, ठीक है। देखो बच्चों वर्ड है पेरिलियस, बिल्कुल सही बात है, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है बेटा पेरिलियस। ओके, पेरिल आपने पढ़ा होगा जरूर, पेरिल, ठीक है ना, पेरिलियस नहीं पढ़ा होगा, पेरिल पढ़ा होगा बेटा। पेरिल माने होता है खतरा, ठीक है, पेरिलियस होता है एडजेक्टिव, जोखिम से भरा हुआ। यू कैन सी एक आदमी बेटा इतनी ऊंचाई पे कहीं बैठा हुआ कुछ काम कर रहा होगा, खड़ा है, दैट इज कॉल्ड बेटा वेरी डेंजरस। जैसे, uh, the country roads are quite perilous, जो कंट्री की सड़कें हैं वो बहुत पेरिलियस हैं। आप कह सकते हो at the time of fog, जब फॉग पड़ता है तो बेटा बहुत ज्यादा खतरनाक हो जाती है सड़कें, because you are unable to see कि कहां जाना है, कैसे जाना है, ठीक है, that is A perilous journey through the mountains was their only escape route, मतलब एक खतरनाक journey through the mountains was their only escape route, मतलब अगर वो बचना चाहते हैं तो उन्हें कहीं ना कहीं बेटा माउंटेन्स के थ्रू एक पेरिलियस जर्नी करनी होगी, यानी कि खतरनाक जर्नी का सामना करना होगा, that is called perilous. Okay, हाँ बेटा, इट इज वेरी पेरिलियस से अच्छा होगा अलका, हम लिखें it is too perilous for us to drive while fog, समझ गए, ये हमारे लिए बहुत ज्यादा खतरनाक है, टू एग्जैक्टली नेगेटिव होता है, तो इतना खतरनाक है कि हमें ड्राइव नहीं करना चाहिए, ठीक है, तो that will be the correct answer. Okay, I will serve my country even to the peril of my life. बिल्कुल सही बात है बेटा, पूरे खतरे के बाद भी मैं सर्व करूंगा। अब सुनो क्या कहा जाता है एडिटोरियल में। Further evidence of its perilous position, जो फर्दर एविडेंस है ना उसकी पेरिलियस खतरनाक पोजीशन का, if any was needed came to the Tsar's Charter Day on December 18। मतलब आप इतना समझ लो बस कि further evidence of perilous position, जो उसकी पोजीशन का पेरिलियस मतलब खतरनाक पोजीशन है ना, उसके लिए जो भी क्लेरिफिकेशन है वो आ गए। If any one was needed came on the Tsar's Charter Day on October 8। आपको पूरा न्यूज पढ़ने के बाद समझ आएगा, ठीक है। आज बेटा आगे बात करते हैं। पेरिलियस का मतलब होता है प्रिकेरियस बेटा, डेंजरस खतरनाक, और ट्रेचरस होता है बेटा धोखेबाज, ठीक है ना, बिल्कुल सही बात, वो आपको धोखा ही देगा। शेल्टर्ड बेटा, शेल्टर्ड होगा, शेल्टर्ड ले लेना, किसी के अंदर आ जाना, या अनएक्सेसिबल जिसको मतलब असेल नहीं किया जा सके, यानी कि जो सुरक्षित है। अब बेटा perilous sound like very less, so very less chance for safety और डेंजरस, मतलब क्या है बेटा, आप ऐसे समझ समझने की कोशिश करो इसे कि ये पेरिलियस साउंड करता है वेरी लेस, मतलब बहुत कम है, तो बहुत कम चांस है सेफ्टी के, और जब सेफ्टी के चांसेस कम हो जाते हैं तो चीजें बेटा खतरनाक हो जाती हैं, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं बच्चों, नेक्स्ट वर्ड है कन्वीन। कन्वीन क्या है बेटा? कन्वीन, कन्वीन होगा बेटा बुलाना। कन्वीन करना, ऐसे तो साउंड ही आ रहा है, कन्विंस कर लेना, आपने किसी को कन्विंस कर लिया यानी कि आपने बेटा उसको बुला लिया, ठीक है। तो कन्वीन करना होता है बुलाना। You can see एक आदमी मीटिंग ले रहा है तो वो कन्वीन कर रहा है। To arrange for people to come together for a formal meeting, यानी कि लोगों को किसी मीटिंग के लिए बुला लेना, कन्विंस कर लेना कि वी हैव अ मीटिंग, आप शाम को आ जाएं, तो that is called the convene. बहुत बढ़िया। अब कन्वीन को हम कैसे यूज करें सेंटेंसेस में? A board of inquiry was convened immediately after the accident. जैसे एक्सीडेंट हुआ एक इंक्वायरी बुलाएगी कि सब लोग आ जाओ, एक्सीडेंट क्यों हुआ है, तो that that was convened. इसका मतलब इंक्वायरी बुलाई गई, it is called convened. Okay, what what is that? A board of inquiry was convened immediately after the accident, ठीक है, एक्सीडेंट के तुरंत बाद बोर्ड ऑफ इंक्वायरी को क्या बुलाया गया बेटा? कन्वीन्ड किया गया, बुलाया गया, ठीक है। Next, the council will be convened on the morning of the twenty fifth, यानी कि the council will be convened, council को कन्वीनिंग होगा, वी will be convening होगा on the morning of the twenty fifth. Twenty fifth की सुबह को काउंसिल क्या करेगी? कन्वीनिंग करेगी, मतलब सबको बुलाएगी, एक मीटिंग हेल्ड होगी। ओके, थैंक यू बेटा, क्या बात है। इसमें बस कन्वीन में ऐसा और लगा लो, है ना, क्योंकि सिंगुलर है। बहुत सही है बेटा, कन्वीन वर्ब है तो सिंगुलर है तो एस लगा दो बस।
एग्जाम्पल ऑफ एडिटोरियल क्या कहता है? This indicates that the grouping which can not convene unless all leaders agree to meet. मतलब दिस इंडिकेट्स, ऐसा इंडिकेट होता है दैट द ग्रुपिंग जो है ना, ग्रुपिंग हो रही है, विच कैन नॉट कन्वीन, जो बुलाती नहीं है, लेस मतलब unless all leaders agree to meet, मतलब वो जब तक कन्वीन नहीं होगी जब तक कि सारे के सारे लीडर्स मिलने के लिए कन्वीन ना हो जाए, मतलब अग्री ना हो जाए, ठीक है। Is likely to do so on the near future, मतलब ऐसा हो रहा है कि नियर फ्यूचर में होगा, ठीक है। तो कन्वीन करना बेटा बुला लेने का मतलब, कैन कन्वीन आप सबको बुला नहीं सकते हैं जब तक सारे के सारे लीडर्स एग्री ना हो जाएं। अगर वो सारे एग्री नहीं होंगे तो आप उन्हें बुला नहीं पाओगे, यानी कि आप मीटिंग नहीं बना पाओगे। बेटा समन करना, बुलाना। कॉन्ग्रीगेट रिलीजियस वर्ड है बेटा, कॉन्ग्रीगेशन आपने सुना होगा, कॉन्ग्रीगेशन होता है जिसको हम सत्संग कहते हैं, when religious people come together. Disband कर देना, अलग कर देना, डिस्पर्स कर देना, फैला देना, ठीक है। साउंड्स लाइक कन्वे, कन्वे करना, we have to convey something, so please assemble for a meeting, मतलब हमें कन्वे करना होगा, कन्वीन करना होगा, कन्विंस करना होगा। याद तो रह जाएगा बेटा, आपने लोगों को कन्विंस कर दिया कि हम कन्वीन करेंगे, यानी कि हम मीटिंग करेंगे, ठीक है। तो सबको कन्विंस कर लेना, बुला लेना, कन्वीन करना, okay. Now the word is very easy, आपको याद रह जाएगा। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं बेटा। नेक्स्ट है डेप्यूटेड। डेप्यूटेड क्या होता है? अधिकार सौंप लेना। बेटा डिप्यूटी सबको पता है, तो उससे होता है ना कि आप डिप्यूटी हैं, यानी कि आपके, आप भाई आप देखो सुनो, ऐसे भी आपने सुना होगा, मैं आपको बता देता हूं, डिप्यूटेड तो कर दिया, जैसे कोई आदमी होता है मतलब ग्रुप में, वो ज्यादा ज्यादा बोलते रहता है, ठीक है ना, कि मतलब सब उसकी सुने, तो कहते हैं तुम डिप्टी हो रहे हो, तुम चुपचाप बैठ जाओ ना, तुम्हारी नहीं चलेगी हर जगह। तो आप वही समझ लो कि मतलब तुम्हें हर जगह अधिकार नहीं है, तो डेप्यूटेड हो जाना, तो मतलब दैट इज कॉल्ड अधिकार सौंप देना। To ask someone to act और स्पीक फॉर यू, मतलब किसी को कहा जाए कि तुम्हारे लिए बोले, जैसे you can see the picture, ठीक है, कि मतलब सब अपने अपने अधिकार की बातें कर रहे हैं। I have deputed Lara Brown to speak for me at the conference, मतलब मैंने डेप्यूटेड कर दिया लारा ब्राउन को to speak for me at the conference, कि वो कॉन्फ्रेंस में मेरे बारे में बोले। ओके, समझ आ रहा है बेटा। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट वर्ड क्या है। The head boy of that school was deputed to show me round without any safety present. मतलब the head boy of that school was deputed to show me round, मतलब उसको डेप्यूटेड किया गया शो मी राउंड दिखाने के लिए, whatever, without any staff present, कोई भी स्टाफ प्रेजेंट ना हो तब, मतलब उसे मुझे आपके अपने बारे में बताना होगा। तो वॉज डिप्यूटेड होता है बेटा, किसी को आप डिप्यूटेड कर देते हैं जो आपके बारे में बताता है। Convene both houses of parliament, बिल्कुल सही बात है बेटा। The president of India convened, या तो कन्वीन्ड कर लो सी शर्मा, या फिर इसको कन्वीन्स कर दो, ठीक है, क्योंकि वर्ब है बेटा उसके, या तो सेकंड फॉर्म लगाओ, प्रेसिडेंट सिंगुलर है और प्रेसिडेंट के पहले आर्टिकल दा भी आएगा बेटा, ठीक है। आ जाओ, डिप्यूटेड को कैसे यूज किया गया बेटा न्यूज़पेपर में देखो, including the SCO heads of government meeting in November where New Delhi even invited Pakistan Prime Minister Imran Khan, he deputed another official. तो उसने क्या करा, उसने डिप्यूटेड कर दिया अनदर ऑफिशियल को कि वो मेरी तरफ से बोलेगा, ठीक है। आ जाओ नेक्स्ट बात करते हैं।
डिप्यूटेड का मतलब बेटा एक तो डेलीगेट हो जाता है, एक कमीशन हो जाता है, आपको समझ आ गया होगा। और बेटा सुपरसीड कर देना होता है किसी का अलग हट जाना, सुपरसीड कर देना किसी के मतलब किसी को अपने आधिकारिक क्षेत्र में ले लेना, सुपरसीड करना, ठीक है। जैसे deputed can be like with debut, debut से मिलेगा बेटा, which means a person first appearance and first appearance are generally fake. मतलब आपने क्या कि डेप्यूटेड है तो वो उसका डेब्यू है, तो बच्चे डेप्यूटेड का मतलब होता है किसी को आपको बोलने के लिए बुला लेना, ठीक है। आ जाओ याद कर लो, अगर निमोनिक्स आपको ज्यादा समझ नहीं आ रहा है तो कोई बात नहीं, नेक्स्ट देखो आ, बेटा इनकर्सन्स। फिर मैं आपको बताता हूं कि जो निमोनिक्स होते हैं बेटा वो कोई पेटेंट नहीं है, सबकी अपनी इमेजिनेशन होती है। हमने आपको क्या कहा कि डिप्यूटेड है, अगर आप कहते हो ना कि आप तुम, तुम ज्यादा डिप्टी ना बनो हमारे लिए, ठीक है ना, तो चुपचाप बैठे रहो, इसका मतलब बात यही आती है कि तुम ज्यादा डिप्टी मत बनो, हमारे बारे में एक्सप्लेन मत करो, ठीक है। नेक्स्ट देखो बच्चे, नेक्स्ट वर्ड है इनकर्सन। बेटा पिक्चर देखो हो क्या रहा है, एक आदमी ये तार लगे हुए हैं ना, इसको जंप कर रहा है, इसका मतलब समझ तो आ गया बेटा इन्फिल्ट्रेशन चल रहा है, मतलब कुछ लोग देश के अंदर एंट्री कर रहे हैं, कहीं भी एंट्री कर रहे हैं बिना परमिशन के। अगर परमिशन होती तो बेटा इतने खतरनाक तारों को कूद के तो नहीं आता ये आदमी, ठीक है। तो इसी को कहते हैं बेटा घुसपैठ। घुसपैठ के लिए आप एक वर्ड सुनते होगे इन्फिल्ट्रेशन, याद आ रहा है ना, इन्फिल्ट्रेशन आप सुनते होगे, इन्फिल्ट्रेशन आप सबको इस क्लास में याद होगा क्योंकि वो वर्ड न्यूज़पेपर में बहुत ज्यादा यूज होता है, ठीक है। तो इनकर्शन क्या होता है बेटा, इनकर्शन होता है घुसपैठ, a sudden attack on और act of going into a place specially across a border, या जो यूजुअली किसके लिए होता है, एक बॉर्डर को क्रॉस करने के लिए। जैसे बॉर्डर पेट्रोल्स वर इंक्रीज्ड, बेटे एक तो ये पेट्रोल होता है, एक आपको पता होगा ये वाला पेट्रोल होता है पी टी आर ओ एल, ठीक है। इसमें ई आता है तो ई फॉर आप इंजन कर सकते हो, ये फ्यूल होता है, ये पेट्रोलिंग करना, पहरा लगाना होता है। तो border patrols were increase to deter further incursion, रोकने के लिए further incursion by foreign forces, मतलब इंकर्शन करने के लिए बेटा घुसपैठ को रोकने के लिए फॉर जो बॉर्डर पेट्रोल्स है ना उनको इंक्रीज किया गया, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ, government troops made in made an incursion into territory territory held by the rebels, मतलब गवर्नमेंट की जो ट्रूप्स है ना मेड एन इंकर्सन, उन्होंने घुसपैठ कर दी इनटू द टेरिटरी, उस टेरिटरी में हेल्ड बाय द रिबेल्स, जब विद्रोहियों ने बेटा लोगों को पकड़ रखा था, बंदी बना रखा था, वहां क्या हो गया, वहां इन्फिल्ट्रेशन हो गया, वहां हमारे सैनिक बेटा घुस गए, ठीक है। आगे समझ, गवर्नमेंट ट्रूप्स ने कर दिया एक इनकर्शन, तो इनकर्शन मतलब होता है बेटा घुसपैठ करना, ओके, याद रहेगा, इन्फिल्ट्रेशन अच्छे से याद होगा बेटा। फिर वही गलती होगी चौधरी आलोक चौबे, आलोक गलती होगी, अभी बताया बेटा पेट्रोल की स्पेलिंग ए से लिखी जाती है, ई वाली फ्यूल होती है बेटा, जो आप पेट्रोल गाड़ी में डलवाते हो उसमें ई आता है, इसलिए बता रहा हूं ई फॉर इंजन याद कर लो, गलती नहीं होगी बेटा कभी भी, ठीक है।
याद रहेगा, इसको गलत मत करना बेटा, स्पेलिंग एरर में आ जाता है, मतलब स्पेलिंग टेस्ट में आ जाता है, फिर गड़बड़ हो जाएगी। देखो इनकर्सन क्या होता है बेटा, घुसपैठ। कैसे? While China's incursion in Ladakh and the Galwan killings constituted the larger concern in the year. यहीं तक पढ़ लो बेटा। वाइल जबकि चाइना का जो इनकर्सन था, घुसपैठ थी ना इन लद्दाख एंड गलवान में, सबको पता है कि गलवान में और लद्दाख में चाइना ने क्या कहता है, घुसपैठ की थी बेटा। या तो घुसपैठ याद कर लो, इन्फिल्ट्रेशन याद कर लो, या फिर आप इनकर्सन याद कर लो। कम से कम बोलो तो सही। आज के बाद इन्फिल्ट्रेशन की जगह इनकर्सन यूज करना शुरू कर दो, एक नया वर्ड याद हो जाएगा बेटा। इनकर्सन बड़ा अच्छा सा वर्ड है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ बेटा, नेक्स्ट क्या है, इनकर्सन। इनकर्सन का मतलब होता है इन्वेजन। इन्वेजन आपको पता होगा, फॉरेन इन्वेजन होता था ना, जैसे दूसरे लोग चढ़ाई करते थे, ठीक है बेटा। अटैक कर देना, ठीक, इन्फिल्ट्रेशन कर देना, बात समझ आई। अपोजिट क्या होगा बेटा, रिट्रीट कर देना, पीछे हटा देना। और वमूज करना होता है बेटा लीव सडनली, किसी जगह को एक जल, जल्दी से छोड़ देना, ठीक है ना। विमूज करना बेटा, लीव सडनली, जल्दी से छोड़ के भाग जाना। तो incursion invasion as in a raid बेटा, इनकर्सन क्या होता है, एक तरीके का इन्वेजन ही होता है, जैसे रेड में था, ठीक है, समझ पा रहे हो? ओके बच्चों, बहुत बढ़िया। तो समझ आ गया बेटा कि इनकर्सन क्या होगा, दैट इज कॉल्ड इन्वेजन होगा, इनकर्सन इन्वेजन होगा, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ बच्चे, नेक्स्ट हम बात करते हैं, नेक्स्ट है इनएक्सप्लिकेबल। बेटा इनएक्सप्लिकेबल, एक्सप्लिकेबल होता है जिसको समझाया जा सके, इनएक्सप्लिकेबल जिसे समझा नहीं सकते, बिल्कुल सही बात है। इनएक्सप्लिकेबल बेटा लिखा हुआ है अबोध्य होता है, इसका मतलब ये न्यू रेगुलेशंस की बुक आ गई, अभी आदमी सिर पकड़ के खड़ा है कि अब इसमें क्या होगा, ठीक है। इसे तो बेचारे को पुराने रेगुलेशंस भी नहीं आते हैं, उसको नए पढ़ने पड़ जाएंगे, ठीक। ऐसे बहुत सारे लोग हैं बेटा कि आ, सीधी सी बात है, stops in the Indian army always stop नहीं आएगा बेटा, स्टॉप्स आएगा। आशीष शर्मा, मैं देख रहा हूं बेटा आपके क्वेश्चंस में बहुत दिक्कतें हैं, आपको सब्जेक्ट और वर्ब के बीच में एग्रीमेंट नहीं पता चल रहा है। इंडियन आर्मी बेटा सिंगुलर है, कलेक्टिव नाउन है, स्टॉप नहीं आएगा, स्टॉप्स आएगा, ठीक है, ट्राई करो उसको। The invading troops were ordered to retreat during the deadly incursion. बिल्कुल सही बात है, बहुत सही सेंटेंस लिखे हो। आजो बेटा, तो आपका that can not be understood और एक्सप्लेन, बेटा ऐसी चीजें जिसे आप ना तो समझ सकते हो ना एक्सप्लेन कर सकते हो, दैट इज कॉल्ड इनएक्सप्लिकेबल। बहुत मुश्किल वर्ड नहीं है, मुझे ऐसा लगता है सबने पढ़ा होगा वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस में, ठीक है। देखो क्या है, for some inexplicable reason, okay, या reasons he has decided to cancel the project. मतलब कुछ ऐसे रीजंस है जिन्हें वो एक्सप्लेन नहीं कर सकता, ठीक है। जैसे मैं आके कहता यार कुछ इनएक्सप्लिकेबल रीजंस हैं जिनकी वजह से क्लास पांच मिनट डिले हो गई, ठीक है। तो इनएक्सप्लिकेबल रीजंस मतलब होते हैं जिन्हें मैं आपको एक्सप्लेन नहीं कर सकता हूं, और अगर करूंगा भी तो आपके समझ नहीं आएंगे कि वो रीजंस क्या हैं, ठीक है।
That is called inexplicable. बेटा आज से आप ये भी बात समझने शुरू कर दो कि आप अंडरस्टैंड वर्ड का यूज करते हो, ठीक है। ध्यान से सुनो मैं क्या रिप्लेसमेंट करवा रहा हूं बेटा। I understand होता है ना, I can not understand. So जैसे आप कहते हो मैं समझ नहीं पा रहा हूं, तो आप ये भी बता सकते हो कि ये चीजें इनएक्सप्लिकेबल हैं, इन्हें मैं एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा हूं, ठीक है, इसलिए मुझे समझ भी नहीं आ रही कि क्या है। तो इनएक्सप्लिकेबल क्या होगा, जिसे आप किसी को समझा ना पाए, ठीक। आ जाओ। In a year when the pandemic has forced most multilateral summits to go online, it is inexplicable that India cannot attend the virtual SAARC summit hosted by Pakistan. मतलब in a year देखा गया बेटा साल में, when the pandemic has forced most multilateral, क्या हुआ बेटा समिट्स, बहुत सारे मल्टीलेटरल समिट्स, समिट्स हुए, ठीक है, आर टू गो ऑनलाइन, सबके सब ऑनलाइन हुए। इट इज इनएक्सप्लिकेबल, लेकिन, लेकिन ये समझ से परे है that India can not attend, India attend नहीं कर पाया और वर्चुअल सार्क समिट को होस्टेड बाय पाकिस्तान के, ठीक है। तो इसका मतलब ये समझ से परे है, बिल्कुल सही बात है, ये समझ से परे रहना भी चाहिए कि क्यों अटेंड नहीं करी, ठीक है। तो दैट इज कॉल्ड बेटा इनएक्सप्लिकेबल, ओके, सिंपली इनएक्सप्लिकेबल, बिल्कुल सही बात है, तुम्हारा बिहेवियर ही इनएक्सप्लिकेबल है, ठीक है। आ जाओ बेटा, अनफैथमेबल, फैथम मतलब होता है बेटा किसी चीज की गहराई, तो अनफैथमेबल जिसको आप नाप नहीं सकते हैं, जब नाप ही नहीं सकते तो आप क्या समझाएंगे क्या होगा। परप्लेक्सिंग बेटा परेशान कर देने वाला, बिल्कुल सही है बेटा। फैथम का मतलब होता है नापना, किसी की गहराई होती है, तो अनफैथमेबल जिसे नाप नहीं सकते हैं। नेक्स्ट समझो बेटा, कॉम्प्रिहेंसिबल जिसे समझा जा सके। बेटा एम्बिग्यूअस आपको पढ़ाया होगा, एम्बी माने दो होते हैं, तो एम्बिग्यूअस मतलब डबल, तो अनएम्बिग्यूअस जिसको समझा जा सके, मतलब एम्बिग्यूअस होता है विच इज नॉट क्लियर, तो अनएम्बिग्यूअस क्या होगा, विच इज क्लियर, ठीक है। आ जाओ बेटा, in plus equals to not और एक्सप्ली इक्वल्स टू एक्सप्लेन, मतलब नॉट एक्सप्लेन, जिसे आप एक्सप्लेन ही नहीं कर सकते, that is called inexplicable, okay, that is called not explain, okay. क्या बात है, देखो Tushar Bhatia, for some inexplicable reasons she broke up with me, सही है बच्चों? <laughs> बहुत अच्छे तुषार भाटिया, सही बात है, वो रीजन बताने लायक नहीं है, मत बताओ बच्चे, आ जाओ। एक्सपैट्रिएट, बेटा एक्सपैट्रिएट इज एक बहुत अच्छा सा वर्ड है। एक्सपैट्रिएट क्या है, देखो पूरा बेटा दुनिया आपको दिखाई दे रही होगी, हर जगह हर कंट्री में अलग अलग लोग भी खड़े हुए हैं, ठीक है, दैट इज कॉल्ड प्रवासी बेटा। A person living in a country that is not their own, expel from a country, किसी को कंट्री से एक्सपेल कर देना, ये दूसरा पहला मीनिंग ये, दूसरा ये बेटा, ठीक है ना, एक्सपेल कर देना। और बेटा दूसरा ये कहीं से कहीं भी, मतलब जैसे दिख रहा है ना, ये वाला कलर यहाँ भी है, ये यहाँ भी है, ये यहाँ भी है, तो इनका एक अपना कंट्री होगा, ये सब जगह अलग अलग फैले हुए हैं, ठीक है। That is called a person living in a country that is not their own. बच्चों पिक्चर तो आपको देखो पूरी मेहनत से हम लोग लगाते हैं, ओके, तो बेटा पिक्चर तो हम आपके लिए लगाते हैं, क्या बात है, कतई जहर, दिल टूट गया, ऐसी बातों पे तो एकदम से कमेंट्स आ जाते हैं। मतलब एकदम ऐसे ना, ऐसा होता है ना, फीलिंग एकदम निकल आती है कि अब हो गया, अब इसने सही बात लिख दी, अब तो हमें कुछ ना कुछ कहना ही पड़ेगा। ऑस्ट्रेसाइज कर देना बेटा, सोसाइटी से निकाल देना, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। आ जाओ समझो। तो बेटा ये होते हैं एक्सपेट्रिएट, मतलब my family lived as expatriates in Hong Kong before I was born. मतलब हांगकांग में हम लोग कैसे रहते थे, एक्सपेट्रिएट्स, मतलब हम लोग वहां रिफ्यूजी के जैसे रहते होंगे, लेकिन अब हमें वहां की मान्यता मिल गई, मतलब हम वहां के नागरिक हैं, ठीक है। My large community of expatriates has settled there. हमारी जो पूरी कम्युनिटी थी ना एक्सपेट्रिएट्स की, मतलब जिनको कोई मतलब लीगल राइट था नहीं था यहाँ रहने का, जैसे रोहिंग्याज हैं यहाँ पे बेटा, उनको भी तो एक्सपेट्रिएट्स कहा जाता है, वो भी तो यहाँ प्रवासी ही हैं, ठीक है। Learning maths is explicable to me, बिल्कुल भावना, आपने तो मेरे मन की बात लिख दी बेटा, मेरे लिए तो हमेशा है, ठीक है, मुझे कभी समझ ही नहीं आ रहा बेटा। <laughs> बहुत अच्छे। आपने कहा a businessman was expatriated because he protested against government. एक बिजनेसमैन को एक्सपैट्रिएटेड कर दिया गया, यानी कि देश से निकाला दे दिया गया, क्यों? क्योंकि उसने गवर्नमेंट के अगेंस्ट प्रोटेस्ट कर दिया था, ठीक है। So that is called expatriated, okay. आ जाओ बेटा नेक्स्ट बात करते हैं इसके बारे में। आप आ, बेटे जो है आ बिजनेसमैन, आपको याद आ रहा होगा जैक मा का एग्जाम्पल कि उन्होंने कुछ कह दिया था चाइना में, तो शायद पिछले एक दो महीने से उनका पता नहीं है कहाँ एक्सपेट्रिएट कर दिया गया उन्हें, ठीक है, <laughs> प्रवासी बना दिया। आ जाओ बच्चों एक्सपेट्रिएट समझो, याद हुआ वर्ड, ठीक है। नेक्स्ट पढ़ो, एक्सपेट्रिएट क्या है बेटा? Global job cut which will lead to an estimate 22% fall in revenue for migrant labour and expatriates from South Asia countries. मतलब समझ आ गया बच्चे कि जो ग्लोबल जॉब में कट्स हुए ना, मतलब ग्लोबल जॉब कम हुई है, which will lead to an estimate 22% fall, 22% की गिरावट देखी गई इन रेवेन्यू में, फॉर किसके लिए बेटा? माइग्रेंट लेबर के लिए, जो माइग्रेंट लेबर्स थे ना, जो यहां से जाते थे वर्कर, एंड एक्सपेट्रिएट जो प्रवासी थे, फ्रॉम कहां से? साउथ एशियन कंट्रीज के, ठीक है। तो that is called expatriate, okay. समझ आ रहा है बच्चों? सेशन को लाइक और शेयर कर दो। बहुत बढ़िया बच्चों, बहुत अच्छे, ठीक है। बस देखो सही बात यह मैं आपको बताऊं बेटा, वोकैब कभी एक दिन में नहीं सुधरती है, ये सब लोग जानते हैं। ऐसा होता ही नहीं है कि आप ये सोच लेंगे कि हम दो चार सेशन अटेंड करके वोकैब सुधार लेंगे, नहीं बेटा। वोकैब के लिए एक सच में आपको बहुत अच्छा प्रयास करना पड़ता है, लंबे समय तक बेटा आपको लगे रहना पड़ता है वोकैब के साथ में, और रिवीजन करते रहो। अब देखो पिक्चर्स हैं बेटा, निमोनिक्स है, कुछ तो याद होगा, मतलब मुझे बस ऐसा लगता है कि आपको कुछ तो याद होगा। आ जाओ बेटा, एक्सपैट्रिएट का मतलब होता है बेटा एमिग्रेंट होगा या रिफ्यूजी होगा, ठीक है बेटा। एमिग्रेंट इमिग्रेंट होते हैं, सुना होगा आपने वर्ड, ठीक है, दोनों होते हैं, ऐसे याद कर सकते हो। Emigrant E for exit, जो बेटा बाहर चले जाते हैं, ठीक है। एक होता है I double M I G R A N T, immigrant, जो आ जाते हैं, आई फॉर इन याद कर लो, ठीक है, रिफ्यूजी हो गए बेटा। नेटिव वहीं के हैं, इंडिजीनियस अपनी है बेटा, मतलब राष्ट्रीय। और रिपैट्रिएट करना होता है सेंड समबडी बैक बेटा। एक्सपैट्रिएट करना क्या होता है, निकाल देना, और रिपैट्रिएट वापस भेज देना जहां के तुम होते हैं ना प्रवासी मजदूर, उन्हें वापस भेज देते हैं। अगर कोई बच्चा लगातार पढ़ रहा है तो उसको याद आ रहा होगा रिपैट्रिएट हम पढ़ा चुके हैं, याद आ रहा है बेटा, समझ आया? रिपैट्रिएट हमने पढ़ा रखा है, ठीक है। एक्सपैट्रिएट आज हो गया तो बिल्कुल सही बात है, जोड़ के पढ़ो सब याद होगा। आ जाओ बेटा, एक्सपैट्रिएट इज एक्स पैट्रियट, मतलब आप इसको ऐसे याद कर लो, एक्स हैं पैट्रियट मतलब देशभक्त तो हैं लेकिन एक्स देशभक्त हैं। इसका मतलब अगर एक्स देशभक्त हैं तो वो हमारे वाले तो देशभक्त नहीं है, कहीं और के देशभक्त हैं, ठीक है। <laughs> अच्छा, एक दिन में सुधरती नहीं है लेकिन एक दिन मिस होने से बिगड़ती जरूर है, बिल्कुल हो सकता है बेटा। पोटेंट बेटा, पोटेंट आपने सुना होगा कि कुछ मेडिसिन का बड़ा पोटेंट इफेक्ट होता है, जैसे पॉइजन के साथ आता है कि पॉइजन बहुत पोटेंट है, किसी ने खा लिया तो बचेगा नहीं, ठीक है। तो बेटा वही होता है पोटेंट। पोटेंट समझो कैसा है बेटा, अरे बेटा एक बात सुनो, I M P O R T A N T, important याद हो गया, ठीक है। And I M P O T A N T, important याद हुआ बच्चों, याद आ रहा है। और P O T N T import, ये तो होता है I M P O R T N T, I M P O T E N T, है ना, और P O T E N T potent. अब तो सारे याद रहेंगे बेटा। अब बताओ, अब कोई दिक्कत है वर्ड्स में? ठीक है भाई, हम यही तो सोच रहे हैं कि वर्ड याद कैसे होगा। भाई सीधी सी बात है, इंपॉर्टेंट होता है बहुत महत्वपूर्ण, इंपॉर्टेंट जिसके मतलब जिसमें विगर कम हो, साहस कम हो, स्टैमिना कम हो, इंपॉर्टेंट हो जाता है, ताकत कम होती चली जाती है। पोटेंट मतलब हो गया ताकत, तो पोटेंट का अपोजिट इंपोर्टेंट, और इंपोर्टेंट और उससे एक वर्ड हो गया बेटा इंपोर्टेंट, बस आर हटा के टी एन टी करना था। तो इतने सारे वर्ड एक सीक्वेंस में याद हो गए, अब तो नहीं भूलोगे ना, ठीक है। आ जाओ अब बेटा, ये है पोटेंट। तो पोटेंट क्या है बेटा, प्रबल होता है, यानी कि ताकत है उसके अंदर, having a strong effect on your body और माइंड, या आपके दिमाग पे, आपके बॉडी पे बहुत तगड़ा इफेक्ट करता है, तो उसको कहते हैं पोटेंट यानी कि शक्तिशाली। ओके, देन इट हैव, बेटा इट के साथ हैव कौन लगाता है, संजय राठौर, इट हैज आएगा। जैसे बेटा surprise remains the terrorist most potent weapon, जो सरप्राइज होते हैं ना वो बने रहते हैं टेररिस्ट के लिए मोस्ट पोटेंट वेपन्स, मतलब बहुत ताकतवर हथियार होता है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं बच्चे, the Berlin Wall was a potent symbol of the cold war. बेटा बर्लिन वॉल जो था ना वो वॉज अ पोटेंट सिंबल था of the cold war, cold war का सबसे ताकतवर सिंबल वही था, ठीक है।
Is an expatriate, ठीक है बच्चों, प्रवासी है, बहुत बढ़िया। अब आ जाओ, तो बेटा पोटेंट को कैसे यूज किया गया न्यूज़पेपर में? A unified South Asian platform remains India's most potent counter measure. बेटा क्या है? A unified South Asian platform जो होता है ना, रिमेन्स बना है इंडिया का सबसे मोस्ट पोटेंट ताकतवर काउंटर मेजर। काउंटर मेजर बेटा अपोजिट मेजर, ठीक है, तो ये बहुत प्रबल बना हुआ है, दैट इज कॉल्ड बेटा पोटेंट। आगे आ जाओ, अब पोटेंट का मतलब क्या होगा बेटा? डोमिनेंट होगा, फॉर्मिडेबल होगा, ताकतवर, ठीक है। इनइफेक्चुअल कोई इफेक्ट नहीं है बेटा। इम्प्यूजेंट मतलब बेकार का है, घटिया है। तो पोटेंट बेटा आपको समझ आ रहा होगा, पोटेंशियल से भी बना है, हाँ इससे इसको ऐसे भी याद कर लो, that is called the potential. तो बेटा कहते हैं ना आपके अंदर बहुत पोटेंशियल है, तो पोटेंशियल से याद कर लो, पोटेंट याद कर लो, इंपोर्टेंट याद कर लो, इंपॉर्टेंट याद कर लो, तो इसका मतलब आप इतने सारे वर्ड्स को एक चेन में याद कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ बेटा, नेक्स्ट वर्ड क्या है? नेक्स्ट है बच्चों फाउट बैक, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा फाउट बैक। बेटा फाउट बैक क्या है? फाउट बैक का मतलब होता है बेटा टू रेजिस्ट स्ट्रांगली और attack somebody who has attacked you. बेटा रेजिस्ट करना और किसी ने आपके ऊपर अटैक किया उसको रोक देना, ठीक है। देखो बात को फिर से सुनो बेटा, ये जो फाउट बैक लिखा है ये फ्रेजल वर्ब है, ठीक है। तो जितना पैसेज आपको दिया जाता है उस पैसेज में जैसे भी वर्ड्स आते हैं पूरी हमारी कोशिश है कि वो वर्ड्स आपको प्रैक्टिस करा दिए जाएं, ठीक है। तो फाउट बैक का मतलब होता है रेजिस्ट करना और to try hard not to do और शो समथिंग, कुछ ऐसी कोशिश करना कि आप किसी को ये ट्राई ना मतलब आ, को शो ना करें कि आप क्या करो, मतलब कुछ भी दिखाने की कोशिश ना करें। जैसे it is time to fight back against street crime, ये समय है कि हम किसको बेटा स्ट्रीट क्राइम के अगेंस्ट लड़ें, मतलब हमें उसे स्टॉप करना होगा। तो बेटा फाउट बैक करना होता है किसी चीज को खत्म कर देना, जैसे रेसिस्ट स्ट्रांगली और attack somebody who has attacked you, मतलब किसी चीज को आ, किसी ने आपको अटैक करा उसको खत्म करना है तो फाउट बैक करना, ठीक है। फाइट करना वापस यानी कि कहना है बदला लेना, ऐसे समझ जाओ। On each occasion occasion it was fought back by India and most other countries in the grouping, मतलब ऑन ईच ओकेजन, किसी भी ओकेजन पे आप देखें इट वाज फाउट बैक, मतलब बदला लिया गया by India and most other countries in the grouping, ठीक है ना। सबके द्वारा बेटा फाइट बैक हुआ है, सबने बेटा स्ट्रांगली इस पर अटैक किया है। नेक्स्ट देखो स्टेप्ड अप, बेटा स्टेप्ड अप क्या होगा वो देखो बेटा, हाँ USA is a potent country आएगा बेटा, ऐसे तो कर लो बेटा। स्टेप्ड अप क्या होता है? टू कम फॉरवर्ड, आगे आना, स्टेप अप करना, या increase the amount of speed etcetera of something. जैसे आपने कहा she stepped up to receive her prize, मतलब वो स्टेप अप करती है रिसीव करने के लिए her prize. The teaching unions are stepping up industrial action to support of their पे क्लेम्स। मतलब क्या है बेटा, टीचिंग यूनियंस जो है ना आर स्टेपिंग अप, वो बढ़ती जा रही है, ठीक है। इंडस्ट्री क्या है, एक्शन, मतलब एक्शन लेती जा रही है in support of their pay claim के लिए। अब देखो एडिटोरियल कहता है in contrast India stepped up its health and economic diplomacy in the region. मतलब कि इंडिया बेटा क्या करती है वापस अपोजिट अगर आप देखें कि इंडिया स्टेप्ड अप करती है इन इट्स हेल्थ में एंड इकोनॉमिक डिप्लोमेसी में इन द रीजन, रीजन में बेटा हम लोग किस में बढ़ते जा रहे हैं, हेल्थ और इकोनॉमिक, उसमें हम लोग बच्चा अच्छा परफॉर्म करते जा रहे हैं, ठीक है। सो बच्चों that was the session for today. ये आज का सेशन था बच्चों। जितने बच्चे नए जुड़े हैं वो सुनो, ये आपको पीडीएफ शेयर कर दी जाएगी। ये बच्चों द हिंदूज एडिटोरियल है, ठीक है, ये आपको शेयर कर देंगे। और ये बेटा पूरा editorial reclaiming SARS from the ashes of 2020। बेटा एशेज मतलब क्या होता है, एशेज मतलब होता है रिमेन्स, वैसे हम कहते हैं रिमेन्स ऑफ बॉडी, ठीक है। तो ये बेटा रिमेन्स होता है कि 2020 का जो बचा पार्ट है उससे रिक्लेम करने की कोशिश करने। तो जितने बेटा रेड कलर के वर्ड्स हैं ये आपको पढ़ाए जा चुके हैं, जितनी फ्रेजल वर्ब्स आती हैं बेटा वो आपको पढ़ा देते हैं, ठीक है। बस अब आपको करना क्या है, एक बार इसकी रीडिंग करनी है, कल इससे रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे और इन्हीं वर्ड्स का बेटा कल टेस्ट होगा, ठीक है। और बच्चों ये इंग्लिश का मास्टर कोर्स है, ठीक, वन ईयर वैलिडिटी के साथ बेटा बैच स्टार्ट होगा फर्स्ट ऑफ फरवरी से। ये होगा बेटा सीएपीएफ पेपर टू, जो सीएपीएफ में पेपर टू पढ़ना चाहते हैं, जैसे एसे राइटिंग का पेपर पढ़ना है, ठीक है, या आपको प्रेसी पढ़ना है या रिपोर्ट राइटिंग आर्ग्यूमेंट्स पढ़ने, उसका बेटा ये पेपर होगा। इसमें हम आपको प्रॉपर एनालिसिस देते हैं, आप जो लिखते हैं वो हम आपका आप हमारे पास सबमिट करते हो, चेक करके बेटा उसके रिव्यू दिए जाते हैं कि आपने कैसा लिखा है, ठीक है। हर मतलब सारी की सारी बेटा चीजें बताई जाती हैं कि आपकी ग्रामर कैसी है, आपका कंटेंट कैसा है। पेपर वन पेपर टू के लिए अगर पूरा कोर्स लेना है तो थ्री फोर डबल नाइन में नाइनटीथ ऑफ जनवरी से बेटा ये कोर्स शुरू हो जाएगा, ठीक है। और ये बेटा इसके सारे के सारे फीचर्स हैं। ये paper one, paper two, CAPF, CDS और बेटा ये सारे कोर्सेज देखने के लिए आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, till then take care, bye bye, जय हिंद। तो बच्चों आज हमारे पूरे हुए फिफ्टी सेशंस, बस इस साथ को बेटा हमारे साथ बनाए रखें। अगर कोई भी क्वेश्चन है, मतलब कोई भी फीडबैक है या रिव्यू है बेटा आप जरूर बताएं कमेंट सेक्शन में। वी विल ट्राई our best कि हम उसका रिप्लाई दें, और जो भी चीज बेटा आपके फीडबैक्स मिलेंगे उसके हिसाब से सेशंस को मोल्ड किया जाएगा। सजेशंस बहुत अच्छे हैं तो जो आप सजेस्ट करेंगे बेटा वो पढ़ाया भी जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, till then take care, bye bye, जय हिंद।